Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hope you are all doing well. तो देखो, आपको पता होगा कि हमने साइंस की सीरीज़ एक स्टार्ट कर रखी है जिसमें हम सिर्फ और सिर्फ साइंस के क्वेश्चंस को ही डिस्कस कर रहे हैं। तो इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड कर दी थी, तो अगर आपने वो वाली वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर पार्ट वन करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके पहले उस वीडियो को देख लें। तो देखो, यहाँ पर हम सिंपली साइंस के ही क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। तो देखो, आपको सिंपली करना क्या है, आपको सबसे पहले तो अपना खुद से टेस्ट लगाना है और फिर लास्ट में अपना स्कोर भी नीचे कमेंट करना है कि मेरे पंद्रह में से इतने क्वेश्चन सही हुए। ओके, तो देखो, इस वीडियो में हम टोटल फिफ्टीन क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और अपना आप टेस्ट लगाओ और फिर नीचे आप कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए कितने गलत हुए। बाकी देखो, मैं जो आपको यहाँ पर क्वेश्चन करवा रहा हूँ ये मैं आपको बिल्कुल जल्दी जल्दी में करवा रहा हूँ, बिल्कुल डिटेल में डिस्कस मैं यहाँ पर नहीं करवा रहा। जैसे मैं अदर वीडियोज़ में करवाता हूँ कि बिल्कुल एक क्वेश्चन ले लिया और उसमें जो है तो खंखोर के निकाल दिया, तो ऐसे मैं बिल्कुल नहीं करवाऊँगा, मैं सीधा क्वेश्चन को पढ़ूंगा और आंसर को बताऊँगा। ओके, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्टी फोर है, इकोटोन इज़. तो इकोटोन क्या है? तो देखो, इकोटोन क्या है, तो ecotone a zone of transition between two communities, यानी कि दो समुदायों के बीच संक्रमण क्षेत्र। ऑप्शन देखो यहाँ पर सी करेक्ट होगा। देखो, ये क्वेश्चंस आपके प्रीवियस एग्जाम में ही पूछे गए हैं, सो नो डाउट आपके आने वाले एग्जाम्स में यह बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, तो आपको बिल्कुल ध्यान से इनको पढ़ना है। फोर्टी फाइव क्वेश्चन है, देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेकेंडरी प्रोड्यूसर्स आर, तो गौण उत्पादक कौन होते हैं? तो देखो, गौण उत्पादक कौन होते हैं, तो ये होते हैं हर्बीवोरस यानी कि शाकाहारी। ओके, ऑप्शन देखो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा, शाकाहारी। फोर्टी सिक्स क्वेश्चन की बात करें, which of the following countries has the highest biodiversity, निम्नांकित में से किस देश में सर्वाधिक जैव विविधता है? तो देखो, किस जो है तो कंट्री में सर्वाधिक जैव विविधता है, यानी कि बहुत सारे जीव जंतु वहाँ पर पाए जाते हैं। तो देखो, ऑब्वियसली आपको पता चल गया होगा, अगर आप ऑप्शंस देख रहे हो तो यहाँ पर ऑप्शन होगा ऑप्शन ए ब्राज़ील। देखो, आपको पता होगा अमेजन के जंगल कहाँ पर हैं, ब्राज़ील में। तो इस हिसाब से ऑप्शन देखो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्टी सेवन है, non biodegradable pollutants are created by, तो अजैविक निम्नीकरणीय प्रदूषक किसके द्वारा पैदा किए जाते हैं? तो देखो, ये किसके द्वारा पैदा किए जाते हैं, तो ये मानव के द्वारा पैदा किए जाते हैं। ऑप्शन देखो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। देखो, आपको पता क्या करना है, आपको इस वीडियो को दो तीन बार देखना है और जो मैंने प्रीवियस वीडियो बना रखी है उसको भी आप पहले देख लेना, अगर आपने देख ली होगी तो फिर से देख लेना, तभी आपको ये क्वेश्चंस बिल्कुल माइंड में फिट होंगे। ओके, फोर्टी एट क्वेश्चन की बात करें, The genes causing cancer are, तो कैंसर पैदा करने वाले जीव कौन से हैं? तो देखो कैंसर पैदा करने वाले जीव कौन से हैं, तो ये हैं ऑन्कोजेनीज। ऑप्शन यहाँ पर देखो सी करेक्ट हो जाएगा, ऑन्कोजीन ऑप्शन देखो सी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 49 है, anti venom against snake poison contains. तो सांप के जहर के लिए एंटी वेनम में क्या होता है? तो देखो सांप के जहर के लिए एंटी वेनम में होती है एंटीबॉडीज़, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन अब बी करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 61 आप स्क्रीन पर देख सकते हो, which of the following is most acidic. तो निम्नांकित में से सर्वाधिक अम्लीय यहाँ पर कौन है? तो देखो कौन है, तो ये हो जाएगा एम क्लोरोफिनोल। ऑप्शन देखो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 75 आप स्क्रीन पर देख सकते हो, by adding gypsum to cement. तो सीमेंट में जिप्सम मिलाने से जो है तो क्या होता है? तो देखो सीमेंट में जिप्सम मिलाने से जो है तो setting time of cement increases, यानी कि सीमेंट का जमने का समय जो है तो बढ़ जाता है। देखो ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट होगा, 75 का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा 76 है, ड्राई आइसिस। तो शुष्क हिम क्या है? देखो ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है तो इसको आपको बिल्कुल नोट रखना है। तो शुष्क हिम क्या है? तो 76 का ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा, solid carbon dioxide. Okay, solid CO two, option यहाँ पर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 81 आप स्क्रीन पर देख सकते हो, which of the following gases is not a green house gas. तो निम्नांकित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? यहाँ पर पूछा गया है नहीं है। ओके, तो देखो ऑप्शंस को ध्यान से पढ़ो, तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा option number A, option number A. अब देखो सीओ का मतलब क्या है, सीओ जो है तो किस गैस का नाम है? तो देखो सीओ है कार्बन मोनोऑक्साइड। अच्छा ओ थ्री क्या है? तो ओ थ्री है ओजोन, और सी एच फोर कौन सी है? तो सी एच फोर है मीथेन, और एच टू ओ का आपको पता होगा वाटर। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 82 की बात करें, the lowest layer of the atmosphere is known as. तो वायुमंडल की सबसे निचली परत क्या कहलाती है? तो देखो आपको पता होगा सबसे निचली परत क्या कहलाती है, ट्रोपोस्फियर। ऑप्शन यहाँ पर देखो बी करेक्ट हो जाएगा, क्षोभ मंडल। 82 का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलें। सो क्वेश्चन नंबर 99 आप स्क्रीन पर देख सकते हो, the molarity of pure water is. तो शुद्ध जल की ग्राम अणुकता कितनी है? देखो ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट होता है, तो इसको भी आपको बिल्कुल नोट रखना है। आगे जो मैं क्वेश्चन करवाऊंगा तीन चार क्वेश्चन है, तो वो जो क्वेश्चन है वो तो रिपीटेड ही क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। बाकी इसका आंसर यहाँ पर क्या होगा, तो 99 का आंसर हो जाएगा option number C, 55.6। The molarity of pure water is 55.6, option C correct. Next question, क्वेश्चन नंबर 124 आप स्क्रीन पर देख सकते हो। देखो ये सारे क्वेश्चन जो है तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। Which of the following has a minimum wavelength तो निम्नांकित में से किसकी न्यूनतम तरंग दैर्घ्य होती है? तो देखो किसकी न्यूनतम तरंग दैर्घ्य होती है। सो 124 का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, गामा रेज की। ऑप्शन यहाँ पर देखो सी करेक्ट होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको बिल्कुल नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलें, क्वेश्चन नंबर हमारा 125 है। Mirage is a phenomenon due to, तो मरीचिका किसके कारण होने वाली परिघटना है? देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको भी पता होगा, हर बार क्वेश्चन ये जो है तो रिपीटेड है और हर बार ये रिपीट ही होता है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मरीचिका किसके कारण होने वाली परिघटना है? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा option C, total internal reflection of light, यानी कि प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होने वाली यह परिघटना है। ऑप्शन देखो यहाँ पर सी करेक्ट होगा। आपको बिल्कुल नोट रखना है इस पॉइंट को। ओके, 126 क्वेश्चन की बात करें जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है। Sky appears to be blue in clear atmosphere due to lights, तो प्रकाश के किस परिघटना के से साफ वायुमंडल में आसमान जो है तो नीला दिखाई देता है? तो देखो ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप इसको कह सकते हो। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी स्कैटरिंग। ऑप्शन देखो यहाँ पर सी करेक्ट होगा, प्रकिरणन। देखो इन पॉइंट्स को बिल्कुल आपको नोट रखना है, ये क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करें। बाकी जो भी आपका स्कोर बना है तो उसको नीचे कमेंट करो। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Till then take care.